So hey guys it's me Alam तो हम फिर से नोवेल को एक्सप्लेन करने वाले हैं। So with a quick recap let's watch और हाँ मुझे पता है आप सब बेसब्री से swallowed star ऑफिशियल एपिसोड का इंतज़ार कर रहे हैं। और जैसे कि मैंने आप सबको बताया था कि 11 अगस्त को swallowed star का ऑफिशियल एपिसोड रिलीज़ हो रहा है। और ऐसा हुआ भी swallowed star का एपिसोड 86 और 87 ऑफलाइन रिलीज़ हुआ, क्योंकि उस दिन टेंसेंट वीडियो फेस्टिवल था। और जो लोग उस इवेंट को अटेंड किए थे, बस वही एडवांस में उन एपिसोड को देख पाए। और अब ऑनलाइन रीब्रॉडकास्ट कब से होगा, इसका कोई भी ऑफिशियल अपडेट नहीं है। जैसे ही कोई ऑफिशियल न्यूज़ आती है, मैं आप सबको भी इन्फॉर्म कर दूँगा। एंड गाइस प्लीज़ आप सब बार बार एक ही कमेंट मत किया करो। सीन मैच क्यों नहीं होता है? भला आप ही बताओ, जब ऑफिशियल एपिसोड ही रिलीज़ नहीं हुआ है तो मैं सीन कहाँ से लाऊँगा? I think जो लोग भी ऐसे कमेंट कर रहे हैं, वो शायद से चैनल पे न्यू है। तो मैं आप सबको इन्फॉर्म करना चाहता हूँ कि ये नोवेल सीरीज़ चल रहा है। मैं सिर्फ़ नोवेल से स्टोरी एक्सप्लेन कर रहा हूँ। और बात रही सीन की, ये तो पॉसिबल नहीं है। तो लास्ट पार्ट में हमने देखा था बवाता और लुओ फैंग डार्क स्पेस में एंटर करते हैं और अब उनको डार्क स्टार प्लेनेट पर लैंड करने के लिए दस दिन का टाइम लगेगा। नौ दिन बाद बवाता कहती है, लुओ फैंग, बस हम बीस मिनट में ड्रैगन स्टार प्लेनेट पर लैंड करेंगे। बवाता धीरे धीरे ब्लैक ड्रैगन स्पेसशिप को डीएक्सेलरेट करती है। लुओ फैंग अपने सामने वास्ट स्पेस को देखता है और इसमें मोस्ट यूनिक चीज़ थी कि वो अपने सामने एक चमकदार प्लेनेट को देखता है। ऐसा लग रहा था कि उस प्लेनेट के दो नेचुरल सैटेलाइट हैं। बवाता बताती है, यही ड्रैगन स्टार प्लेनेट है, पर हमें इस प्लेनेट पे एंटर करने के लिए कुछ मनी चाहिए। लुओ फैंग हैरान होते हुए कहता है, पर मेरे पास तो कोई मनी नहीं है। बवाता कहती है, घबराओ मत, पर फ़िलहाल तो तुम इसे यूज़ नहीं कर सकते तो इसे बाहर निकलने का कोई मतलब नहीं है। पर बवाता को उसके स्टोरेज स्पेस में 932 गैनवो कॉइन्स मिले थे। लुओ फेंग पूछता है, ये कैसी कॉइन्स हैं? बवाता बताती है, ये गैनवो कॉइन्स है, ये सिल्वर ब्लू कॉइन्स और ड्रैगन स्टार कॉइन जैसी सस्ता नहीं है, ये बहुत ही वैल्यूएबल कॉइन है और हमारे पास इतना कॉइन है कि हम आसानी से ड्रैगन स्टार प्लेनेट पे रह सकते हैं। आगे लुओ फेंग देखता है ड्रैगन स्टार प्लेनेट पे पर्पल कलर की बादलें थी, कुछ प्लेनेट पे ब्लू स्काईज होती है, ये हमेशा चेंज होते रहता है, पर यहाँ का एटमोस्फेयर काफ़ी ज़्यादा सुंदर था। आगे लुओ फैंग बिल्कुल ही अर्थ जैसा वहाँ पे एक ब्यूटीफुल सिटी देखता है और इस सिटी में काफ़ी अलग अलग कैसल थे। यहाँ के लोग अपने स्टेटस और रैंक के अकॉर्डिंग अलग अलग कैसल में रहते हैं। इधर बबाता लुओ फेंग से कहती है, हम गैन्यू करेंसी को ड्रैगन स्टार और ब्लू सिल्वर कॉइन में चेंज कर सकते हैं। साथ ही वो बताती है कि इस प्लेनेट के ऑनर एक सेक्टर लॉर्ड है और हमें इस प्लेनेट से सिग्नल मिल चुकी है। अब हम सी ग्रेड रीजन की ओर जा रहे हैं, क्योंकि ए बी ग्रेड रीजन में नॉर्मल बैटलशिप बी ग्रेड की बैटलशिप लैंड करती है और सी ग्रेड में सी ग्रेड की बैटलशिप लैंड करती है। थोड़ी देर बाद finally black dragon spaceship land करता है। लुओ फैंग स्पेसशिप से बाहर आता है, तभी उसे एक बंदा मिलता है जो कि लुओ फैंग का इस प्लेनेट पे वेलकम करता है। साथ ही वो लुओ फैंग को डोकिंग कार्ड देता है और कहता है, तुम्हारे स्पेसशिप को यहाँ लैंड करने के लिए 600 ब्लैक ड्रैगन डॉलर फ़ी देना होगा। बवाता पहले ही लुओ फैंग को समझा कर भेजी थी कि तुम यहाँ के लोगों से मत उलझना, इसलिए लुओ फैंग बिना कुछ बोले ही अपने हाथ में गैनवो करेंसी को टॉस करता है।
जैसे वो बंदा लुओ फेंग के पास गैन्यू करेंसी देखता है, वो काफी ज्यादा शॉक होता है, क्योंकि इस एम्पायर के अकॉर्डिंग एक गैन्यू currency thousand black dragon dollar में कन्वर्ट हो सकती है। वो बंदा कहता है गैन्यू डॉलर सच में काफी ज्यादा हाई स्टेटस की कॉइन है। अब वो बंदा लुओ फेंग का काफी ज्यादा रिस्पेक्ट कर रहा था। वो बंदा सोचता है कि लुओ फेंग का स्टेटस और बैकग्राउंड सच में काफी ह्यूज होगा, पर वो बंदा जान जाता है कि लुओ फेंग पर वो बंदा जान जाता है कि Luo Feng star traveller level nine पे है और इस प्लेनेट के ऑर्डिनरी पर्सन भी स्टार लेवल का ब्रेक थ्रू कर लिए हैं, मतलब कि यहाँ के नॉर्मल पर्सन भी स्टार लेवल के होते हैं। पर फिर भी वो लुओ फेंग के लेवल को इग्नोर करता है और कहता है ये जरूर कोई बिग फैमिली से होगा। लुओ फेंग उसे डॉकिंग कार्ड के लिए फी पे करता है। वो पूरा एक गैनवो करेंसी देता है और कहता है मुझे चेंज नहीं चाहिए, बाकी चेंज तुम रख लेना। वो बंदा लुओ फेंग से थैंक्स कहता है और अब वो लुओ फेंग का काफी ज्यादा रिस्पेक्ट कर रहा था। आगे उस बंदे के पास तीन और बंदे आते हैं जो कि उसकी बॉडीगार्ड है और ये बॉडीगार्ड काफी पावरफुल है। उनमें से एक स्टार लेवल थ्री का है तो एक स्टार लेवल एट का है। उनमें से दो बॉडीगार्ड स्टार लेवल थ्री के हैं और एक बॉडीगार्ड स्टार लेवल एट का है। बबाता लुओ फेंग को कॉन्शियसनेस में पहले इन्फॉर्म कर दी थी। ये सुनकर लुओ फेंग शॉक होता है और कहता है इस बंदे के पास इतने पावरफुल बॉडीगार्ड है, इवन की ये जगह सिल्वर ब्लू एम्पायर से भी काफी ज्यादा पावरफुल है। आगे उनमें से एक मोटा बंदा लुओ फेंग के ड्रैगन शिप को टच करके कहता है ये तो काफी ओल्ड मॉडल है, ये एक मिलियन साल पहले का मॉडल है। दरअसल वो सब असल में इसी ब्लैक ड्रैगन स्पेसशिप की बात कर रहे थे जो कि काफी साल पहले लॉस्ट हुई थी और उनके सारे लोग मारे गए और इतने दिनों बाद उन लोगों को ब्लैक एटीएम से बनी एक लग्जरी स्पेसशिप देखने को मिलता है। फिर वो बंदा लुओ फेंग से कहता है जब तुम्हें इस स्पेसशिप की जरूरत नहीं होगी तो क्या तुम मुझे इस स्पेसशिप को सेल करोगे? अभी नहीं, दस साल के बाद क्या तुम मुझे सेल करोगे? मैं इसे फिलहाल तो अफोर्ड नहीं कर सकता, पर शायद दस साल के बाद मैं इसे खरीद सकता हूँ। फिर वो बताता है कि मेरे नाम गाओसेन है। दूसरी साइड बबाता लुओ फेंग से कहती है तुम इसे सेल करने से मना कर दो। लुओ फेंग कहता है गाओसेन मुझे इस स्पेसशिप को रिपेयर और चेंज करने में काफी ज्यादा मेहनत लगा है और मैं इसे सेल नहीं कर सकता। गाओसेन समझ जाता है कि इतने पुराने मॉडल को रिपेयर करने में काफी ज्यादा मनी और मेहनत लगा होगा क्योंकि ये रियल ब्लैक एटीएम से बनी ब्लैक ड्रैगन स्पेसशिप है। फिर वो लुओ फेंग से कहता है तुमने अभी तक अपने बारे में नहीं बताया। लुओ फेंग कहता है मेरा नाम लुओ फेंग है। फिर वो पूछता है लुओ फेंग क्या तुम अकेले आए हो और ना ही तुम्हारे पास कोई बॉडीगार्ड है? ब्लैक ड्रैगन प्लेनेट की बस ये सिटी ही प्रोटेक्टेड है, इस सिटी के बाहर काफी ज्यादा खतरा है, इवन कि तुम्हें कोई लूट भी सकता है। लुओ फेंग स्माइल करता है और इसके पीछे फौरन ही क्विक सिल्वर गार्ड आती है। ये देखकर गाओसेन हैरान होता है, भला स्टार ट्रेवलर लेवल नाइन के बंदे के पास क्विक सिल्वर गार्ड जैसी गार्ड कैसे हो सकती है? पर फिर भी वो लुओ फेंग से कहता है ब्रदर लुओ फेंग अगर आप बुरा ना माने तो क्या हम अपने चार बॉडीगार्ड के साथ जा सकते हैं? दूसरी तरफ बबाता लुओ फेंग से कहती है लुओ फेंग इस ऑफर को तुम एक्सेप्ट कर लो क्योंकि क्विक सिल्वर गार्ड बस तुम्हें डिफेंड कर सकती है, वो अटैक के लिए नहीं है और यहाँ के बॉडीगार्ड काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है क्योंकि सारे बॉडीगार्ड स्टार लेवल के हैं। लुओ फेंग गाओसेन से कहता है ठीक है।
फिर वो छह बंदे लुओ फैंग, गाओसिन और चार बॉडीगार्ड वहाँ से फ्लाई करते हुए सिटी की ओर जाने लगते हैं। तभी गाओसिन दोबारा से लुओ फैंग से पूछता है, आखिर तुमने ब्लैक ड्रैगन शिप को खरीदने में कितना ज्यादा? एंड अगेन बबाता लुओ फैंग से कहती है, तुम इसे nine billion black dragon dollar कह दो और रिपेयर करने में दो बिलियन ब्लैक ड्रैगन डॉलर लगी है। लुओ फैंग गाओसिन से कहता है। गाओसिन ये सारी बातें सुनकर काफी ज्यादा शौक होता है और कहता है, बेशक ये ब्लैक ड्रैगन स्पेस शिप काफी ज्यादा लग्जरियस है क्योंकि ये प्योर ब्लैक येट्रियम मेटल से बनी है। फिर वो कहता है, ब्रदर अब के जमाने में ऐसे ओल्ड मॉडल मिलना काफी ज्यादा मुश्किल है और दस साल बाद मेरे डैड ने प्रॉमिस किया है कि वो पूरा इंटायर प्लेनेट ही मेरे नाम कर देंगे। इस प्लेनेट पे ग्यारह बिलियन पीपल हैं और वो ग्यारह बिलियन पीपल से टैक्स लेकर उस स्पेसशिप को खरीदना चाहता था, पर लुओ फैंग उसे सेल नहीं करना चाहता था। ये सुनकर लुओ फैंग शौक होता है कि एक पूरा प्लेनेट ही किसी एक बंदे के नाम पे हो जाएगी। अब लुओ फैंग को अर्थ और एक्सट्रीमली वेल्थी पीपल के बारे में समझ आता है कि यूनिवर्स के एक्सट्रीमली वेल्थी पीपल पूरे अर्थ पे ही कब्जा करते हैं और उसी से प्रॉफिट करते हैं। और अब जाकर लुओ फैंग को यूनिवर्स के क्लास के बारे में समझ आता है कि जरूर यूनिमो प्लेनेट के साथ भी ऐसे ही हुआ होगा। कोई बंदा पूरे प्लेनेट को ही ऑन करता है और वो दूसरे प्लेनेट पे भी कब्जा करना चाहता था, तभी जाकर ये फाइट हुआ और आखिर में यूनिमो प्लेनेट डिस्ट्रॉय हो गया। इसी के साथ ये पार्ट यहीं पे खत्म होती है।
For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the videos.